तो गाइस इसमें तो हमारे जो अभी क्या है, कोई हमने ऐड क्यों नहीं करा कोड, क्योंकि अभी हमें कोई इसमें मेथड्स नहीं है जो इस चीज़ को हैंडल करें, राइट। तो अब हमें क्या बनाना है, Helper Methods बनाने हैं और उसके लिए वो हमारी कौन सी क्लास में बनेगा, क्वेरी यूटिल्स वाली क्लास में। तो गाइस यहाँ पे ऑलरेडी हमारे पास क्या क्या है, सबसे पहला स्टेप हमारा क्या होता है इस क्लास में आने के बाद क्या करते हैं कि यहाँ पे अगर आप देखो तो हमारे पास क्या है, सैंपल जेसन रिस्पॉन्स है, जो किसके लिए, यूएस यूएस क्वेरी के लिए है, राइट। ये गाइस ये हम यूज कर रहे थे पार्सिंग करने के लिए। अभी तक जो जेसन जो हम डेटा फैच कर रहे थे, जो हमें मिल रहे थे, वो ऑलरेडी यहाँ पे क्या है, ये डमी डेटा था गाइस जो हम यूज कर रहे थे। लेकिन अब हमें इसकी जरूरत नहीं है क्योंकि हम सिम-, सिंपल अब क्या कर रहे हैं, यूआरएल से ही डेटा हैंडल कर रहे हैं गाइस। तो अब क्या है, हम इसको पूरा डिलीट कर देंगे। तो इसको आप पूरा एंड तक सिलेक्ट कर लेना गाइस, एंड ये यहाँ तक एंड तक हो गया है। मैं सिंपल इसे क्या कर दूंगा, डिलीट कर दूंगा। तो सिंपल गाइस ये तो हो गया हमारा, ये यहाँ पे खत्म। अब हमारा ये तो कुछ बचा है नहीं, क्या करेंगे गाइस, यहाँ पे डिफाइन करना शुरू करेंगे हम Helper Methods, जो हमारे क्या काम करेंगे, जो हमारे फंक्शनैलिटी करनी है बेसिकली हमें। तो गाइस जो हमारा फर्स्ट मेथड है, जो Helper मेथड हमें चाहिए, वो क्या काम करेगा, रिटर्न करेगा कौन सा यूआरएल ऑब्जेक्ट, जो हमें कहाँ से यूआरएल स्ट्रिंग से है, जो मिल रहा है हमें यूआरएल स्ट्रिंग, उसका ऑब्जेक्ट क्रिएट करके गिव बैक करेगा। तो पहले वो बना लेते हैं। तो यहाँ पे क्या कर लेते हैं, प्राइवेट स्टैटिक, और किस टाइप का चाहिए गाइस हमें, यूआरएल टाइप का चाहिए, राइट। तो यहाँ पे यूआरएल हो गया, और यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे मैंने ये टाइप करा तो यहाँ पे क्या यूआरएल की क्या हो गई, इंपोर्ट हो गई है गाइस फाइल। तो इस चीज को आप ध्यान रखना, इसकी इंपोर्ट कर लेना गाइस, वरना एरर आएगी यहाँ पे। और क्या कर, इसका नाम क्या रख देंगे, क्रिएट यूआरएल, या फिर इसे यूआरएल लिख देंगे। और किस टाइप का गाइस हमें चाहिए, स्ट्रिंग टाइप का चाहिए, तो मैं यहाँ पे इसका क्या रख दूंगा नाम, string URL. Okay and simple आप क्या दे देंगे, इसकी बॉडी दे देंगे गाइस, यूआरएल टाइप का यूआरएल दे दिया, और इसमें क्या दे दिया हमने, नल दे दिया गाइस। और इसमें क्या कर देंगे, ट्राई कैच अपना ब्लॉक लगा देंगे गाइस। तो यूआरएल में हमें क्या डालना है, न्यू यूआरएल, और क्या पास हो जाए इसमें, जो हमारा स्ट्रिंग यूआरएल जो हमने यहाँ पे पैरामीटर पास कर रहे थे गाइस, वो पास हो जाए। और इसकी कैच हम क्या लेंगे, अगर आप इसके क्या यूआरएल पे जाओगे गाइस तो यहाँ पे कैच में कौन सा मैं इसका कौन यहाँ पे दिखा रहा है आपको मेल फॉर्म यूआरएल एक्सेप्शन। इसका एक्सेप्शन हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं गाइस। तो यहाँ पे क्या आ गया, माल फॉर्म्ड यूआरएल एक्सेप्शन, तो हमने कैच में ये डाल दिया। और यहाँ पे हमने एक लॉग फाइल डाल दिया इसकी guys, log dot E dot, इसमें लॉग का क्या दे दिया हमने, टैग दे दिया गाइस, लॉग टैग। मैसेज क्या दे देंगे गाइस, है problem building the URL okay यहाँ पे ई दे दिया। और यहाँ पे गाइस हमने रिटर्न क्या कर दिया, यूआरएल, और यहाँ पे इसे हमने बंद कर दिया। और गाइस यहाँ पे हमारी एक एरर आ रही है, वो एरर क्यों आ रही है, मेलफॉर्म डी, ये भी सही है। ओके गाइस मैंने यहाँ पे मेलफॉर्म ई को एक्सप्लेन करना भूल गया कि ये एक्सेप्शन है। यहाँ पे सिंपल अब क्या कर सकते हैं, एक बार दोबारा लॉक टैग लगा देते हैं। तो गाइस यहाँ पे हमारा लॉक टैग आ गया और इसकी लॉक टैग की एक सिंपल सी यहाँ पे वो लगा देते हैं अपना एक आ, क्या कर दिया मैंने, एक फाइनल स्टैटिक टाइप का मैंने लॉक टैग बना दिया है, जो क्या करेगा गाइस, गेट सिंपल नेम, इसका बेसिकली क्या काम है, return the simple name of the underlying class as the given source code. मतलब गाइस हमारा जो टैग आएगा तो उसमें जो हमारा नाम होगा यूटिल्स क्लास का, उसका नेम जो सोर्स कोड होगा वो नेम आ जाएगा। तो इसमें इसमें कोई इतनी कोई खास बात नहीं है, ये बेसिकली मैंने टैग के लिए करा है क्योंकि मुझे यहाँ पे टैग देना था। यहाँ पे मैं एक डिफ़ॉल्ट टैग भी लगा सकता था बट मैंने अपना टैग लगाया है इसमें। ओके, और गाइस ये जो जितने भी हम हेल्पर मेथड हैं ये एक्चुअली हम सुनामी या फिर did you feel it app से कॉपी पेस्ट भी कर सकते थे, बट मैं जानबूझ के आपको यहाँ पे राइट करके दिखा रहा हूँ ताकि आप लोगों को थोड़ा सा गाइस कंफ्यूजन ना हो कि हमारा कोड आया कहाँ से या हम उसे कर क्यों रहे हैं, राइट। अब गाइस हमारा अगला मेथड कौन सा होगा, अगला मेथड हमें बनाना है कि जो गाइस क्या करे, एचटीटीपी रिक्वेस्ट करे और हमें रिस्पॉन्स में क्या दे, स्ट्रिंग दे, राइट। तो अब हमें वो बनाना है। तो मुझे अगला यहाँ पे कमेंट ऐड कर दिया गाइस मैंने आप लोगों के लिए कि क्या करना है, make a HTTP request to the given URL. जो हमारा ये यूआरएल क्रिएट हुआ है उसको क्या करे, रिक्वेस्ट करे और हमें क्या मिले रिस्पॉन्स में, स्ट्रिंग मिले, राइट। तो अब यहाँ पे अपना हेल्पर मेथड क्रिएट कर लेते हैं गाइस एचटीटीपी रिक्वेस्ट के लिए। यहाँ पे क्या है, प्राइवेट स्टैटिक स्ट्रिंग, क्या करना है हमें, मेक एचटीटीपी रिक्वेस्ट। ओके, यहाँ पर क्या आ गई हमारी एचटीटीपी रिक्वेस्ट आ गई गाइस। और क्या क्रिएट करना है हमें अपना यूआरएल, और यहाँ पे हमारा यूआरएल आ गया। और यहाँ पे देख लेते हैं थ्रो क्या, कौन सा एक्सेप्शन थ्रो करवाना है गाइस यहाँ पे हमें, Input आउटपुट आईओ एक्सेप्शन हमने यहाँ पे थ्रो कर दिया गाइस। एंड सिंपल यहाँ पे मैंने इसकी बॉडी दे दी है। अब गाइस जो हमें स्ट्रिंग जो रिस्पॉन्स मिलेगा उसको भी तो जो हमें रिस्पॉन्स चाहिए जिसमें जो हमारा स्ट्रिंग आएगा गाइस, जो ये क्या मेक एचटीटीपी जो रिक्वेस्ट कर रहा है यूआरएल और जो हमारे पास रिस्पॉन्स आएगा उसे कहीं पे स्टोर करना होगा, स्ट्रिंग जो हमारे पास रिस्पॉन्स कन्वर्ट होएगा तो उसके लिए मैं क्या बना लूंगा, एक जेसन रिस्पॉन्स के नाम से यहाँ पे वेरिएबल स्ट्रिंग टाइप का बना लिया है, जिसमें मैंने फिलहाल क्या दे दिया गाइस, ब्लैंक, ओके, नल दिया है अभी हमने इसे। अब अगर गाइस इसमें क्या हो सकती हैं, दो तीन चीजें हो सकती हैं। अब अगर हो सकता है हमारा जो यूआरएल है हो सकता है वो नल दे, राइट, हमारे पास कोई यूआरएल आए नहीं, तो यहाँ पे मैं कंडीशन लगा सकता हूँ कि अगर हमारा यूआरएल क्या हो, नल हो, तो गाइज वो क्या हो जाए, अर्ली रिटर्न हो जाए, फिर वो चले ही नहीं, राइट। ये चीज़ भी हम डिस्कस कर चुके हैं। तो रिटर्न क्या हो जाए गाइस, जेसन रिस्पॉन्स हो जाए, कौन सा, एम्प्टी वाला, जो हमारा ये वाला है। इस पर कमेंट भी ऐड कर देते हैं गाइस ताकि कंफ्यूजन ना हो आप लोगों को। तो यहाँ पे क्या हो गया हमारा, ये वाली जो कंडीशन है ये मैंने क्यों लिखी, ताकि अगर मेरा जेसन रिस्पॉन्स खाली हो, मतलब यहाँ पे कुछ हो ही नहीं, राइट। यूआरएल हमारा जो आए रिक्वेस्ट होने के बाद वो क्या है, नल है, तो बेसिकली क्या चला जाए, हमारी नल वैल्यू चली जाए। इसके बारे में मैंने आपको बहुत डिटेल में बताया था गाइस कि कैसे हमारी जो जेसन रिस्पॉन्स अगर नल जाएगा तो क्या क्या एरर आ सकती हैं और उसको हमने हैंडल कैसे करना है, राइट। इसके लिए हैंडल, अगर ये यूआरएल नल जाएगा तो उसके लिए हैंडल करने के लिए एक अलग क्या है मेथड है जो इसे हैंडल करेगा जेसन रिस्पॉन्स को। इसके बाद गाइस हमारा क्या है, ये तो हो गया हमारा जो अगर कनेक्शन ना हो, और अगर कनेक्शन हो जाए तो हम क्या करेंगे, जो अपना H T T P U R L connection वाली जो हमारी फाइल थी हम वो यूज कर लेंगे। और यहाँ पे यूआरएल कनेक्शन में क्या डालेंगे, स्टार्टिंग शुरू करेंगे नल से गाइस, और क्या करेंगे, Input स्ट्रीम का बनाना है हमें, तो यहाँ पे क्या ले लेंगे, Input स्ट्रीम, और यहाँ पे हम Input स्ट्रीम में डाल देंगे नल गाइस। तो ये क्या हो गया हमारा, ये क्रिएट हो गए, एक H T T P U R L connection create हो गया गाइस, जिसका क्या नाम है यूआरएल कनेक्शन, जिसमें क्या है नल, और एक Input स्ट्रीम है जिसमें क्या है नल। तो इसके दो वेरिएबल क्रिएट हो गए। अब क्या गाइस हमें करना है, ट्राई ब्लॉक बनाना है इसका। तो अब इसका ट्राई ब्लॉक शुरू करते हैं गाइस। यूआरएल कनेक्शन में क्या डाल देंगे हम, H T T P URL connection, और यहाँ पे URL connection dot open connection. और गाइस ये जितना भी कोड है ये बेसिकली प्री रिटर्न होता है, आपको याद करने की जरूरत नहीं होती है। ये मतलब सिंपल आप ऑनलाइन जाके अगर सर्च करोगे कि मेक एचटीटीपी रिक्वेस्ट के अंदर क्या कोड होगा, तो सिंपल ये जो ट्राई कैच ब्लॉक होते हैं पूरे वेल रिटर्न होते हैं। सिंपल हम इसको क्या कर सकते हैं, अपने हिसाब से चेंज करना होता है। तो इसमें इतनी टेंशन वाली ले, आ, सोचने की बात नहीं है कि हमें आ नहीं रहा या फिर ये क्या लिख रहे हैं, क्योंकि हम ऑलरेडी स्टेप बाय स्टेप इन सारे किन के मेथड्स पे और कैसे इसे अप्लाई कर रहे हैं हम डिस्कस कर चुके हैं गाइस। तो होपफुली गाइस आपको इसमें क्या प्रॉब्लम नहीं होगी। अब क्या गाइस सेट करना है हमें, सेट टाइम सेट करना है इसमें, जो हमारा क्या होता है रीड टाइम आउट होता है। और ये रीड टाइम आउट बेसिकली क्या होता है गाइस, ये रीड टाइम आउट क्या होता है हमारा, जिसमें हमारा कि कितने टाइम तक अगर हमें रिस्पॉन्स ना मिले तो वेबसाइट हमारी क्या हो जाए, बंद हो जाए, राइट। यूआरएल वो कनेक्शन क्या हो जाए, क्लोज हो जाए, डॉट सेट, और एक क्या कर देते हैं कनेक्ट टाइम आउट वाला लगा लेते हैं, जिसमें हमें क्या अगर इतने तक टाइम तक हमें रिस्पॉन्स ना मिले तो हमारा कनेक्शन टर्मिनेट हो जाए। तो ये आ गया हमारा कनेक्शन टर्मिनेट वाला गाइस। फिर इसके बाद क्या कर लेते हैं, यूआरएल कनेक्शन पे रिक्वेस्ट भेज देते हैं। गाइस ये रिक्वेस्ट मेथड के बारे में मैंने आपको बता दिया था क्या क्या होते हैं हमारे पास, गेट, पोस्ट, राइट, डिलीट करने के लिए अलग होता है। तो गाइस ये सारे पुट, तो ये सारे क्या होते हैं अलग अलग मेथड होते हैं जिसके बारे में हमने बात करी थी, तो वो दे दिया हमने यहाँ पे। और उसके बाद यूआरएल कनेक्शन को क्या कर देंगे, कनेक्ट कर देंगे गाइस। तो यहाँ पे कनेक्शन हमारा एस्टेब्लिश हो गया है। अब इसके बाद एक गाइस हमें कौन सा था, जो टाइम आउट वाला था कि अगर टाइम आउट जो हमें पास कोड जो सही वाला मिले, राइट। तो उसके लिए यहाँ पे जो रिस्पॉन्स कोड है, अगर हमारे एक हमने ये डिस्कस करा था, जब तक हमें सक्सेसफुल रिस्पॉन्स कोड ना मिले तब तक ये चीज़ रन ना हो, राइट, हमारा कनेक्शन स्टैब्लिश ही ना हो। तो उसके लिए कंडीशन लिख लेते हैं हम guys, if URL connection dot कौन सा रिस्पॉन्स कोड गाइस, किसके इक्वल करना है हमें, 200 के इक्वल। अगर 200 के इक्वल है तो क्या हो गया इस हमारा, इसमें जो Input स्ट्रीम है उसमें यूआरएल कनेक्शन में हमें क्या डालना है, गेट स्ट्रीम मेथड लगा डालना है, जिससे हमारी स्ट्रीम आ जाएगी हमारे पास, राइट। और एक क्या चाहिए हमें, जेसन रिस्पॉन्स चाहिए, जो क्या करेगा गाइस, रीड करेगा स्ट्रीम से। ये गाइस रीड फ्रॉम स्ट्रीम वाला क्या है, एक Helper मेथड है जो भी हम लिखेंगे, ओके, कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। जेसन रिस्पॉन्स कौन हैंडल कर रहा है हमारा, रीड फ्रॉम स्ट्रीम वाला Input, कौन सा Helper मेथड। और इसमें क्या है, इस Helper मेथड में पर, क्या जा रहा है हमारा Input स्ट्रीम, जो हमारी कनेक्शन से आके हमारे पास डेटा आया है Input स्ट्रीम, वो किसमें जाएगा, हमारे जेसन रिस्पॉन्स में जाएगा। और वो कौन हमारा सॉर्ट आउट करेगा, रीड फ्रॉम स्ट्रीम हमारा Helper मेथड, उसको हम अभी नीचे डिफाइन करेंगे गाइस। और अगर गाइस हमारी ये कंडीशन फॉल्स हो जाती है तो एल्स if क्या कर देंगे हम, यहाँ पे लॉग दे देंगे ताकि ये हमारी क्या है कंडीशन बता दे। जो मैंने ऊपर यहाँ पे ऊपर जो मैंने लॉग टैग यूज करा था गाइस, जो मैंने डिफाइन करा था वो यूज कर लेता हूँ। इसमें मैसेज दे देता हूँ, क्या मैसेज होगा, एरर रिस्पॉन्स कोड, क्योंकि हमारा जो रिस्पॉन्स कोड है वो नहीं मिल रहा गाइस हमें यहाँ पे। और कौन सा रिस्पॉन्स कोड नहीं मिल रहा है हमें, उसे कंकैटिनेट कर दूंगा यहाँ पे URL connection dot get response code, and ये हमारा यहाँ पे क्या हो गया, बंद हो गया गाइस। तो बेसिकली मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, error message error response code दे दिया। और जो सा भी हमारे पास कौन सा जो हमारे पास रिस्पॉन्स कोड आ रहा होगा, अगर इफ कंडीशन क्या हो गई हमारी फॉल्स हो गई, तो हमारे पास एरर में क्या आ जाएगा गाइस, एक तो एरर यहाँ पे रिस्पॉन्स की स्पेलिंग ओके यहाँ पे सही हो गई गाइस। तो एक तो हमारे पास एरर मैसेज आ जाएगा गाइस, और हमें एज अ डेवलपर पता चल जाएगा कि कौन सा रिस्पॉन्स कोड आ रहा है, 300, 400, 404। तो बेसिकली उससे हमें एरर की बिल्कुल एग्जैक्ट वो पता चल जाएगी किस तरीके का कि किस चीज़ में फेलियर आ रहा है, रिस्पॉन्स कोड में फेलियर आ रहा है, वेबसाइट के कनेक्शन में एरर आ रहा है, या कौन से उसमें एरर आ रहा है, राइट। यहाँ पे गाइस हमने अलग अलग स्टेजेस में लिखी हैं ये चीज़ें, ओके। अब एक इसका क्या बना लेंगे, कैच ब्लॉक बना लेंगे guys, IO exception E and simple. यहाँ पे भी क्या दे देंगे, लॉग दे देंगे। यहाँ पे मैंने क्या दे दिया, लॉग टैग दे दिया है, मैसेज दे दिया guys, problem receiving the earthquake JSON results guys. ये हो गया हमारा कैच ब्लॉक गाइस। इसमें सेमीकोलन लगा देंगे। और यहाँ पे ये मेरा गाइस हमेशा मैं भूल जाता हूँ यहाँ पे, इसकी वजह से मेरी एरर आती है। एंड यहाँ पे ये हो गया हमारा कंप्लीट ट्राई कैच ब्लॉक हो गया गाइस। हमने यहाँ पे जेसन रिस्पॉन्स दे दिया, उसका यूआरएल नल है उसकी कंडीशन दे दी, ट्राई ब्लॉक दे दिया, उसकी एल्स कंडीशन दे दी। अभी यहाँ पे हमारा एक Helper मेथड यहाँ पे डिफाइन करना रह गया है, तो नीचे करेंगे गाइस हम, हमारा कैच ब्लॉक आ गया है। ओके गाइस, अभी एक फाइनल फाइनली ब्लॉक और रह गया है, वो भी ऐड कर देते हैं इसमें। तो यहाँ पे क्या ऐड करेंगे, एक फाइनली ब्लॉक। और फाइनली ब्लॉक मैंने गाइस आपको बताया था क्या होता है कि अगर चाहे ट्राई चले नहीं चले, कैच चले नहीं चले, जो एंड इन सब चीज़ों का जो एंड होता है, जब दोनों चीज़ें चल जाती हैं तो फाइनली हमारा चलता ही चलता है। तो इसमें डाल देते हैं if U R L connection not equals to null, तो क्या हो जाए, यूआरएल कनेक्शन हमारा डिस्कनेक्ट हो जाएगा, इस यहाँ पे हो जाए डिस्कनेक्ट। ओके, और एक कौन सा दे देते हैं, एक क्या दे देंगे गाइस, Input स्ट्रीम का। एक दो ही चीजें हो सकती हैं, या तो यूआरएल में कोई प्रॉब्लम हो सकती है, Input स्ट्रीम में हो सकती है। यहाँ पे भी नॉट का लगा देते हैं और नल, इसकी क्या कंडीशन लगा देंगे गाइस कि Input स्ट्रीम डॉट, और यहाँ पे हमने क्या कर दिया, Input स्ट्रीम को गाइस क्लोज कर दिया है। यहाँ पे क्या कर गाइस, मैंने एक आपके लिए वो भी लिख दिया है, कमेंट भी लिख दिया ताकि आपको क्या थोड़ा बेटर समझ में आ जाए यहाँ पे। अब गाइस यहाँ पे हमारी अभी एक एरर आ रही है, क्या रिटर्न स्टेटमेंट यहाँ पे मिसिंग है, तो मैं यहाँ पे क्या कर दूंगा, सिंपल एक रिटर्न स्टेटमेंट दे दूंगा। हमें रिटर्न क्या करना है गाइस, अभी यहाँ पे जो हमारा जेसन रिस्पॉन्स था वो हमने यहाँ पे रिटर्न कर दिया है। तो गाइस यहाँ पे हमारी जो मेक एचटीटीपी रिक्वेस्ट मेथड था वो पूरा हो चुका है। तो गाइज अब हमारा क्रिएट यूआरएल हो गया, मेक एचटीटीपी हो गया है। अब गाइज हमें क्या करना है, जो Input स्ट्रीम से हमें डेटा मिलेगा उसे रीड करने के लिए Helper मेथड, उसका Helper मेथड बना लेंगे गाइज।